गाइज मैं हूं तुम्हारा मेंटोर विशाल सर। और गाइज लगातार तुम लोगों के सवाल आ रहे हैं, मेल्स आ रहे हैं कि सर Admit Card कब आने वाला है, बचे हुए सिर्फ 15-17 दिन बचे हुए हैं, तो भाई Admit Card कब आएगा? बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी है, आई कैन इजीली अंडरस्टैंड कि यार तुम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो इस चीज़ को लेकर के, और ये एक नेचुरल मेरे ख्याल से टेंडेंसी है, ठीक है। तो बहुत बड़ा अपडेट है तुम्हारे Admit Card के रिगार्डिंग, मैं तुम्हें बताऊंगा Admit Card के बारे में। और सिर्फ इतना ही नहीं, तुम चाहे रेगुलर स्टूडेंट हो class 10 12 के या प्राइवेट स्टूडेंट, कहां से उसे तुम डाउनलोड कर सकते हो, कैसे तुम उसे पा सकते हो, क्या-क्या चीज, चीज, चीजें तुम्हें उसमें चेक करनी है, each and everything I am going to tell you all. तो ये वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और भाई अगर तुमने अब तक हमारे चैनल को, तुम्हारे अपने चैनल को इनफैक्ट सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि यहां पर अभी अभी मैंने अपडेट कर दिया है कि ओएमआर शीट जो तुम अपने बोर्ड एग्जाम में भरोगे, तुम class 10 के हो 12 के हो, कैसे भरोगे, और साथ ही साथ और भी बहुत सारे कुछ यहां पे चीजें हैं, सो गो फॉर इट, ठीक है। तो भाई अभी का अपडेट क्या है ये देखो, Admit Card को लेकर के बहुत ही बड़ा जो है वो अपडेट आया है। देखो पंद्रह फरवरी से तुम्हारे बोर्ड एग्जाम शुरू है, class 10 के हो या 12 के हो, तो नेचुरल सी बात है कि भाई 10 से 12-15 दिन पहले जो है वो डेट सॉरी Admit Card जो है वो आ जाना चाहिए था। मोस्ट एक्सपेक्टेड डेट था थर्टी फर्स्ट फरवरी, नहीं आया। बट अब जो है वो मैं तुमको पक्का अपडेट दे रहा हूं कि वो तुम्हारा जो Admit Card है ना वो किसी भी पल जारी हो सकता है। आज आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, ये इंटरनल सोर्सेज बता रहे हैं, ऑफिशियल्स अपडेट दे रहे हैं कि माइट बी पॉसिबल कि अगर आज किसी वजह से नहीं पहुंचा तो कल Admit Card पक्का पक्का रिलीज हो सकता है। यानी कि ये 2-3 दिन जो है ना अब बहुत ज्यादा क्रूशियल होने वाले हैं, ठीक है। ये देख सकते हो यहां पे तुमको leading news portal the Free Press Journal ने इस बात को खबर किया है कि भाई ऐसे तो 31 तारीख को आ जाना चाहिए था, नहीं आया, लेकिन अब किसी वक्त भी आ सकता है। ये देख सकते हो तुम द टाइम्स ऑफ इंडिया, यहां भी इस बात को अपडेट किया है कि थर्टी फर्स्ट जनवरी बहुत इंपॉर्टेंट था, लेकिन थर्टी फर्स्ट जनवरी जो बीत गया सो बीत गया। अब मैं तुमको यहां बताता हूं CBSE के ऑफिशियल पोर्टल पे बहुत ध्यान से देखो कहां से तुम Admit Card के बारे में खुद भी चेक कर सकते हो। मैं तुमको बता दे रहा हूं, ये CBSE का ऑफिशियल पोर्टल है cbse.gov.in। इसके अंदर जब तुम जाते हो, ये देखो यहां पे है परीक्षा संगम, बहुत सारे बॉक्स हैं, तो परीक्षा संगम में जब तुम क्लिक करते हो तुम इस तरह के इंटरफेस में पहुंच जाओगे। यहां पे तुम कंटिन्यू पे क्लिक करो तो देखो यहां पे फिर से इस तरह से चीजें खुल जाएंगी, schools, regional offices, head office. तो ऑब्वियसली बात है स्कूल का हम लोग का भाई कंसर्निंग थिंग्स हैं, तो हम स्कूल में जाएंगे। स्कूल में हम जैसे ही जाएंगे अगेन यहाँ पे 3-4 बॉक्सेस आ जाएंगे। तो हमारा जो Admit Card है नेचुरल सी बात है वो एग्जाम से पहले का एक्टिविटी है, यानी कि प्री एग्जाम एक्टिविटी है, तो हम इस पे क्लिक करेंगे। और जब इस पे तुम आते हो तो यहां तुम देख सकते हो Admit Card, ये देख रहे हो admit card centre material for main examination 2023, ये देख रहे हो admit card centre material for main exam 2023।
वेट, 2023, तुम लोग का क्या है 2024, यानी कि अभी तक CBSE ने अपडेट नहीं किया है 2024 का जो Admit Card है ना वो अपलोड नहीं किया। अब जैसे ही यहां अपलोड होगा, ये जो तुम देख पा रहे हो 2023, ये हो जाएगा चेंज होकर के 2024। और जैसे ही ये होगा, जो भी तुम्हारे स्कूल वाले हैं उनको ये अथॉरिटी मिल जाएगा कि वो Admit Card को अपने स्कूल में डाउनलोड कर लेंगे और फिर तुमको वो दे देंगे, ठीक है। अब रही बात, ये तो हो गया रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन जो प्राइवेट स्टूडेंट्स हैं वो यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। कहां से जाना है? परीक्षा संगम, परीक्षा संगम से सीधा तुमको स्कूल, स्कूल से सीधा यहां, ठीक है। अब इसमें ध्यान देने वाली बात है कि भाई इसमें चेक क्या करना पड़ता है। भाई Admit Card है, बहुत सारे बच्चे सोचते हैं यार हमको क्या चेक करना है, हमने तो नाइन्थ टेंथ के रजिस्ट्रेशन के समय ही कर लिया था। ट्वेल्थ वाले सोचते हैं हमने इलेवंथ में ही रजिस्ट्रेशन के समय अपना सारा डिटेल्स अच्छे से फिलअप किया था। ओके फाइन, भाई तुमने सारा कुछ सही से फिल करके फॉर्म दिया था, लेकिन तुम्हारा जो जो भी डिटेल्स है वो कहाँ कैसे अपलोड होता है? ऑब्वियसली बात है कंप्यूटर ऑपरेटर, तो कंप्यूटर ऑपरेटर के समय में ही बहुत सारे गड़बड़ियां हो जाती हैं। जैसा कि तुमने देखा होगा वोटर आईडी कार्ड में बहुत सारे मिस्टेक्स देखने को मिलते हैं, आधार कार्ड में बहुत सारे स्पेलिंग मिस्टेक्स देखने को मिलते हैं, डेट ऑफ बर्थ में गड़बड़ी देखने को मिलती है, एड्रेस में गड़बड़ी। Same goes with admit card as well. तो इस जगह पे तुमको क्या करना है, जैसे ही तुम्हारा Admit Card आएगा स्कूल में तुम लेने के लिए जाओगे, if you are regular student obviously, तो तुम वहां जाते ही Admit Card लेकर के भाग मत जाना खुशी खुशी में, सीधा पहले चेक करो अपना एग्जामिनेशन सेंटर, अपने डिटेल्स को चेक करना, मदर्स नेम, फादर्स नेम, तुम्हारा नाम, तुम्हारे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कोड्स, ठीक है, एग्जामिनेशन सेंटर, सारे चीजों को तुमको बहुत ही केयरफुली चेक करना है। अगर थोड़ा सा भी स्पेलिंग मिस्टेक दिखे तो सीधा वहीं पर ही स्कूल को, ऑफिस को इन्फॉर्म करना। और एक खास बात, Admit Card में नीचे साइड में तुम्हारे जो प्रिंसिपल है, स्कूल प्रिंसिपल, उसका सिग्नेचर स्टाम्प होता है। बहुत बच्चे क्या करते हैं, हड़बड़ी में लेकर के भाग जाते हैं, कई बार ऑफिस की भी गलती होती है, वो भी दे करके छोड़ देते हैं। नहीं करना, वरना तुम एग्जाम सेंटर में उस Admit Card को लेके भी चले जाओगे, अगर प्रिंसिपल का सिग्नेचर नहीं होगा तो तुमको घुसने नहीं मिलेगा। और एक बात मैं वार्न कर देता हूं, लास्ट ईयर मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा था कि Admit Card का जेरोक्स कॉपी लेके जा रहे थे, उनको भी गेट से लौटाया जा रहा था। मैंने कुछ बच्चों को देखा Admit Card ही लाना भूल गए, स्कूल का आई कार्ड पहनना भूल गए, यूनिफॉर्म में गड़बड़ी थी, टाई नहीं पहना। ये सारी चीजें हैं जिससे कि स्टूडेंट्स को एग्जाम सेंटर में घुसने से रोक दिया जाता है। तो एग्जाम गाइडलाइंस, सेंटर गाइडलाइंस क्या है, ये मैं तुमको सेपरेट वीडियो में बताऊंगा। अगर वीडियो चाहिए तो जरूर से जरूर बताना, क्योंकि ये वो चीज है जो तुम बिलीव नहीं करोगे, इतने बच्चे गड़बड़ी करते हैं जो तुम सोच नहीं सकते। तो तुमने भी अगर ऐसा गड़बड़ी होते हुए देखा, देखा है तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। अभी मैं तुमको ये कहना चाहता हूं कि भैया अभी तुमको बहुत ज़्यादा फोकस करना है पढ़ाई पे, अब गिने चुने दिन बचे हैं और मैं कल से सारे क्वेश्चन आंसर के सीरीज जो है मैं अब देना शुरू कर रहा हूं। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियोस आएंगे, ठीक है। सो प्लीज़ जल्दी से पहले तो तुम चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि यहां पे तुम देख रहे हो मैं तुम्हारे लिए क्या-क्या चीजें डाल रहा हूं, सारी चीजें डाल रहा हूं, कैसे अभी से पढ़ के तुम क्या कर सकते हो, everything you are getting from here. So please यार वीडियो को लाइक करना, किस सब्जेक्ट में अभी भी कंफ्यूज हो या डरे हुए हो वो भी लिखना, और क्या क्या इश्यूज है वो भी लिखना, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना।
जैसे ही Admit Card के बारे में कोई भी आएगा सबसे लेटेस्ट अपडेट और सबसे ऑथेंटिक अपडेट यही मिलेगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।